हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर जो है HPTU यानी कि हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी की तरफ से HP CET 2023 ENTRANCE EXAM को लेकर अपडेट मैं लेकर आया हूँ। इन कोर्सेज में आपको एडमिशन मिलेंगी, पूरी अपडेट मैं यहाँ पर आपको पूरी इन्फो आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और पीडीएफ जो है आपको मैं प्रोवाइड करवा दूंगा Telegram के ऊपर। Telegram चैनल का नाम है Bharatupdates. वीडियो पोस्ट होने के थोड़ी देर बाद जो है मैं आपको Telegram के ऊपर उसका पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूंगा। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं कब से स्टार्ट है फॉर्म भरना, लास्ट डेट क्या है, क्या क्या में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, कौन कौन से कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल रहेंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं। दोस्तों यह रहा NOTIFICATION, प्रोस्पेक्टस जो है इसको आप बोल सकते हो। ओके, तो HP CET के लिए 2023 सेशन के लिए रहने वाला है। और कौन कौन से इसमें कोर्सेज है वो अभी हम देखेंगे यहाँ पे। ये कुछ इन्फो है, ये आप इसको देख सकते हो। ओके, और अभी हम यहाँ पे चलें तो ये एब्रीविएशन है इसकी और यहाँ पे होगा। चलिए तो दोस्तों डेट स्टार्ट जो है हो चुकी है 21 मार्च से और क्लोजिंग डेट जो है यहाँ पे रहेगी 23 अप्रैल। ठीक है, 21 से लेकर 24 अप्रैल, 23 अप्रैल तक आप इस इन्फॉर्म को भर सकते हो। कौन कौन से कोर्सेज है इसमें आपको मिलेंगे? BTech direct entry, B pharmacy direct entry, MCA, MBA, BTech T and HM courses. ठीक है, तो ये सब कोर्सेज आपको HP CET में देखने को मिलेंगे। एंट्रेंस टेस्ट दोस्तों इनका ये होगा। ठीक है, 21 मार्च से स्टार्ट हो चुके हैं, 23 अप्रैल तक ये चलेंगे। नेक्स्ट देखते हैं date of time of entrance examination for BTech direct entry, B pharmacy direct entry and MCA courses के लिए 14 मई को 9:45 से लेकर 12 बजे तक आपका ये एग्ज़ाम होगा। ठीक है, टाइम और डेट यहाँ पे बताया हुआ है। बाकी date and time for the entrance examination MBA and MBA T and HM courses के लिए 14 मई को ही 2 से 4 बजे तक आपका एग्ज़ाम होगा। ओके, टेंटेटिव डेट है रिजल्ट डिक्लेयर होने की 25 मई। ठीक है, 25 मई तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, ऐसा यहाँ पे कहा गया है। फिलहाल ये टेंटेटिव ही है। नेक्स्ट देखते हैं तो अप्लाई कहाँ से करेंगे? W W W dot H I M T U dot A C dot in, यहाँ पर आप इनकी लेटेस्ट अपडेट्स देख सकते हो। और इसका लिंक जो है अप्लाई करने का मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। Important information after entrance test के बाद आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे बताई गई है। ठीक है, पब्लिकेशन ऑफ द प्रोस्पेक्टस मई 2023 और फिर आपकी काउंसलिंग वगैरह होगी मई में ही। फिर यूजी पीजी कोर्सेज़ के लिए काउंसलिंग होगी। ओके, पहले एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाएगा मई में, जून में फिर काउंसलिंग होगी। Start of the classes of UG and PG की जो क्लासेस स्टार्ट होंगी 2023-24 सेशन के लिए वो होगी एक मतलब अगस्त के फर्स्ट वीक में। ओके, और आगे देखें तो ये इसका बताया हुआ है, इसके बारे में आप देख सकते हो। और एंट्रेंस टेस्ट स्कीम यहाँ पे बताई गई है। ऑफलाइन आपका टेस्ट होगा, लैंग्वेज इंग्लिश रहेगी। क्या क्या यहाँ पे रहेगा वो आप यहाँ पे देख सकते हो। सिलेबस भी यहाँ पे बताया हुआ है, क्या क्या आपको आएगा इस सिलेबस में, ठीक है, इस एग्ज़ाम में, तो वो आप इधर देख सकते हो। टाइम ड्यूरेशन क्या रहेगी, कितने क्वेश्चन आएंगे, किस सब्जेक्ट से आएंगे, ठीक है, सब कुछ यहाँ पे बताया गया है। All the given twenty questions are compulsory, जो सेक्शन ए के हैं, बी के, सी के, सारा आप देख सकते हो। There will be negative marking, minus one mark आपका मिलेगा किसी एक, अगर आपने कोई आप गलत आंसर देते हो। अगर आप सही करते हो तो चार नंबर आपको उसके मिलेंगे। ओके, तो ये स्कीम बताई हुई है यहाँ पे, बाकी ये सिलेबस वगैरह आप देख लीजिएगा किसके लिए क्या क्या सिलेबस यहाँ पे बताया गया है। ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, बीटेक के लिए प्लस टू होना चाहिए, बाकी ये आप देख लेना, मैथ्स, मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री, इनमें से कोई में से अगर आपने की है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। नॉन मेडिकल, फिजिक्स, केमिस्ट्री जो भी है वो देख लीजिएगा। बी फार्मेसी के लिए फिजिक्स एंड केमिस्ट्री होना चाहिए और along with one of the subject maths, biology at least forty five percent marks आपके होने चाहिए। रिजर्व कैटेगरी के लिए फोर्टी मार्क्स आपके होने चाहिए। एम बी के लिए क्या है, एम बी के लिए passed appeared in bachelor degree आपके पास होनी चाहिए और एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स हों और रिजर्व कैटेगरी के लिए फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स होना अनिवार्य है। एम सी ए के लिए बी एस सी की हुई हो कंप्यूटर साइंस में या बी सी ए हो, पास्ट अपीयर दोनों कोई भी कर सकता है, यानी कि जिन्होंने B S B C A के फाइनल में है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। बी एस सी कंप्यूटर साइंस में अगर कोई पास है या अभी अपीयर्ड है, लास्ट है, फाइनल है, तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। ये सभी जिन को जो कोई भी कोर्सेज अगर आपने किए हैं तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। पैंतालीस बाकियों के लिए और जो रिजर्व कैटेगरी से आते हैं उनके लिए फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स लगेंगे, ठीक है। बाकी सीट्स आप देख सकते हो, सीट्स अवेलेबल वो तो आपको ये यहाँ पे भी बताया गया है कितनी सीटें यहाँ पे सैंक्शन हैं, किस कॉलेज में हैं, ओके, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। लोरेट में चालीस सीटें जो कथोग में है, तहसील देरा में पड़ता है, तो ये आप देख सकते हो। पूरा डिटेल में यहाँ पे बताया गया है, ठीक है, पूरा आप यहाँ पे इन्फो देख सकते हो। और फीस कितनी है एंट्रेंस टेस्ट की, बीटेक के लिए आठ सौ, बाकियों के लिए जो रिजर्व कैटेगरी है पहले उनके देख लेते हैं। बीटेक के लिए आठ सौ, बी फार्मेसी आठ सौ, BTech and B pharmacy both के लिए सोलह सौ, एम सी ए आठ सौ रुपये, एम बी ए आठ सौ, M B A T H and M आठ सौ और M B A and M B A T H and M दोनों अगर अप्लाई करोगे तो सोलह सौ, ओके। और ये फीस रिफंडेबल नहीं है। अदर्स की बात करें तो जैसे जनरल कैटेगरी की आ गई है ना, या और भी कैटेगरी जिसके अंदर आ गई तो उसके लिए सोलह सौ डबल फीस है, तो ये आप देख सकते हो, ठीक है, सीधी डायरेक्ट डबल फीस है।
और बाकी एडमिट कार्ड आपको मिल जाएंगे, पहले आपका अभी फ़िलहाल एक एग्ज़ाम होगा, फॉर्म भरे जाएंगे, फिर उसके बाद देखेंगे, है ना, उसके बाद आपका फिर ये आते हैं एडमिट कार्ड। और 25 मई को आपके एग्ज़ाम होंगे, नहीं रिज़ल्ट आएगा 25 को, एग्ज़ाम होगा 14 मई को सभी का, 25 मई तक आपके रिज़ल्ट आ जाएंगे। बाकी ये पढ़ लीजिएगा दोस्तों पूरा, आप पढ़ना चाहो तो, ठीक है। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.